नमस्कार किसान भाईयों प्रशिफाई के मंडी भाव अब्रेट नापका स्वागत है मैं हूँ राश्य आपके साथ आईए देखते हैं उत्तर प्रदेश की अलग-अलग मंडियों में फस्रों के क्या कुछ दाम रहे तो शिरुवात हम करेंगे लखनों की मंडी के साथ जहा मंडी में अधान के दाम 3050 चावल के दाम 2460 पीली बक्षमा के दाम 2100 और गेहों के sollen के їх Ciao के दाम 2550 रुपे रहे घाणी अफ्यान यहां का तथिस तो नफश रुपे इसके अलावा गेहूं के दाम 261 रुपे और जो के दाम 292 रुपे रहे पिरीभीत की मंडी की बात करें तो यहाँ पर धान के दाम 2040 रुपे रहे और चावल के दाम 2650 रुपे रहे कानपुर की मंडी की बात करें तो यहाँ पर धान के दाम 2060 रुपे रहे चावल के दाम 2,090 रुपे रहे और लाल जुआर के दाम 275 रुपे रहे देशी बाज़रा के दाम 230 रुपे रहे पिली मक्का के दाम 260 रुपे रहे और केहुं के दाम 2680 वहीं जौ के दाम 290 रुपे रहे अब बात करेंगे दर्थन फसनुगी तो आजमगड की मंडी में हरी मुंग के दाम 7755 रुपे रहें छोटे चने के दाम 560 मसूर दाल के दाम 7830 काली उरत के दाम 7435 सफेद मठा के दाम 5960 और मठा की दाल के दाम 6430 रुपे रहें इसके अलाबा आगरा की मंडी में हरी मुंग के दाम 6670 रुपे रहें और काली उरत के दाम 7555 रुपे रहें मसूर दाल के दाम 9270 चने के दाल के दाम 6550 और अरहर दाल के दाम 9850 रुपे रहें बुलंद शहर की मंडी में हरी मुंग के दाम 7750 रुपे रहे, छोटे चने के दाम 5720 रुपे, काले उरत के दाम 7950, हरी मुंग दाल के दाम 8780 रुपे रहे, बुलंद शहर की मंडी में हरी मुंग दाम 840 रुपे रहे, छोटे चने के दाम 5725 रुपे रहे, छासी की मंडी में सर्सो तेल के भाव 16000 रुपे के आसपास रहे, वही प्रियाग राज की मंडी में मुंग फली के भाव 6350 रुपे रहे, काले सर्सो के भाव 6400 रुपे रहे, सर्सो तेल के भाव 16000, सर्सो खली के भाव 2900, अलसी छोटे दाने के भाव 7500, और सफे तिल के भाव 11800 रुपे रहे, तोहीं कानपुर की मंडी में चोटी मुंगफली के भाव 6,425 रुपे, सर्सो तेल के भाव 6,16,100 रुपे रहे, काली सर्सो के भाव 6,315 और सफे तेल के भाव 12,050 रुपे रहे ललितपुर की मंडी में छोटी मंगफली के भाव 5250 और सरसु टेल के भाव 15,250 रुपे रहे किसान भाईउं ये रहा आज का उत्तर प्रदेश का मंडी भाव अपडेट क्रशी से जुड़ी और भी खबरों की अपडेट के लिए आप बने रहे क्रशी फाई के साथ धनिवाद